क्लास टेन वालों, स्वागत है आपका। आज मैं आपके लिए एक नया क्वेश्चन लेके आया हूँ। क्वेश्चन को समझिए सबसे पहले। देखिए, एग्जामिनर करता यह है कि क्वेश्चन के कुछ शब्दों में बदलाव करके आपसे पूछ देता है, तो उस समय स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है। तो आपको क्वेश्चन को सबसे पहले समझना है, ठीक है, इसके बाद उसका उत्तर लिखना है। यहाँ पर क्वेश्चन दे दिया है, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस की परिभाषा लिखिए। देखिए, इसी शब्द, इसी क्वेश्चन के शब्दों में बदलाव करके आपसे पूछ देगा, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस को परिभाषित कीजिए, या फिर आपसे पूछ देगा अवतल दर्पण का मुख्य फोकस क्या होता है, या फिर आपसे पूछ देगा अवतल दर्पण का मुख्य फोकस क्या है। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्वेश्चन को समझना। अगर आप क्वेश्चन को समझ जाते हैं तो उत्तर आप आसानी से लिख पाएंगे, ठीक है। इसीलिए क्वेश्चन को समझिए और उत्तर लिखिए। आइए आंसर को देखते हैं। यहां पर देखिए, किसी अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश किरणें परावर्तन के बाद, ठीक है, दर्पण के मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती है, अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहलाता है। देखिए, सबसे पहले इस क्वेश्चन को समझिए। मैं आपको ये क्वेश्चन फिगर द्वारा भी समझा दूंगा, लेकिन इससे पहले आप पहले यहां पर इस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। देखिए, कोई एक अवतल दर्पण है, ठीक है, इसका जो मुख्य फोक-, मुख्य अक्ष होगा, ठीक है, अवतल दर्पण का जो मुख्य अक्ष होगा, इसी मुख्य अक्ष के समांतर जो है ना आपतित प्रकाश किरणें, मतलब इस मुख्य अक्ष के समांतर कोई किरणें आ रही है, यानी आ-, आपतित प्रकाश किरणें परावर्तन के बाद, देखिए ये किरणें जो आई ना आपतित प्रकाश किरणें, इसका परावर्तन हुआ, तो परावर्तन के बाद ये जो दर्पण है, दर्पण के मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती है, अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहलाता है। देखिए, अब इन सब बातों का आप फिगर समझिए, फिगर से आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। अभी यहां पर देखिए, ये फिगर है, मैं आपको एक नया फिगर बना के देता हूं जहां से आपको समझने में आसानी होगी। देखिए, फिगर को अच्छे से समझिएगा तो आपको ये सारी बातें समझ में आएंगी, ठीक है। ये सारी बातें समझने के लिए आपको फिगर समझना पड़ेगा। यहां पर देखिए, सबसे पहले आपको एक लाइन, सीधा लाइन खींच देना है, सीधा लाइन। देखिए, ये जो सीधा लाइन है ना, ये सीधा लाइन, इसको बोलते हैं हम मुख्य अक्ष। यहां पर देखिए, मुख्य अक्ष है ना, इसी को बोलते हैं, इस सीधा लाइन को बोलते हैं मुख्य अक्ष, ठीक है। ये सीधा लाइन जो है, अब इस पर एक अवतल दर्पण हमको बना देना है। तो अवतल दर्पण कैसे बनता है? देखिए, अवतल दर्पण जो होता है उसका परावर्तक सतह जो होता है वो, वो धंसी रहती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अवतल दर्पण, ठीक है। अवतल दर्पण हमको बना देना है, इसका परावर्तक सतह धंसी रहती है, ठीक है।
यहाँ पर क्या बोल रहा है देखिए, किसी अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश किरणें, मतलब एक किरणें आ रही है इसी मुख्य अक्ष के समांतर, मतलब ये, ये जिस तरह सीधा है ना, इसी के समांतर एक प्रकाश की किरणें आ रही है। तो थोड़ा सा ऊपर हम एक प्रकाश को किरण लाते हैं, यहाँ पर देखिए एक किरण है, यहाँ सीधा एक किरण उधर से आ रही है, ठीक है। तो एक किरण आपतित हो रही है, ठीक है, ये किरण हुआ। समांतर आपतित किरणें परावर्तन के बाद, अब इसका परावर्तन होगा तो यहां से इसका परावर्तन हो रहा है, ठीक है, तो इसका परावर्तन ऐसे हो रहा है, तो परावर्तन हो गया यहां पर किरण, ये किरण यहां से आ रही है, ठीक है, इसका परावर्तन हुआ। तो परावर्तन के बाद क्या बोल रहा है, दर्पण के मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती है, आपको मैंने मुख्य अक्ष कौन सा बोला था, ये वाला मुख्य अक्ष है, यहां पर मैं लिख देता हूं मुख्य अक्ष, ठीक है, यहां पर लिख देता हूं मुख्य अक्ष, ये हमारा मुख्य अक्ष हो गया। बोल रहा है परावर्तन के बाद दर्पण, यहां पर देखिए दर्पण के मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती है, ये जो मुख्य अक्ष है इसी बिंदु पर आकर मिली है ना, इस बिंदु पर आकर मिली है, ठीक है। अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहलाता है, तो यही बिंदु क्या होगा, अवतल दर्पण का मुख्य फोकस। इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए एक लाइट मैं आपको नीचे से भी गुजार के दिखा देता हूं, यहां पर फिर से समझिए, अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश किरणें, यह अवतल दर्पण है, एक प्रकाश की किरण मैं नीचे से आपको दिखा देता हूं, ठीक है, ये एक प्रकाश की किरण आपतित हो रही है, ठीक है, जैसे आपने डिफिनेशन में पढ़ा, मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश किरणें, ठीक है। इसके बाद क्या हो रहा है, परावर्तन के बाद, यानी इसका परावर्तन हो रहा है। आपको यहां पर फिगर बनाने के लिए भी सीख लेना है, ठीक है। तो परावर्तन हो रहा है, तो यहां पर परावर्तन हो गया, ठीक है। परावर्तन के बाद दर्पण के मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती है, मुख्य अक्ष कौन सा होगा, ये वाला, इसके जिस बिंदु पर मिलती है, यानी इस बिंदु पर मिलती है, फोकस कहलाता है। यह हमारा फोकस हो गया, ठीक है। यहां पर जो है ना इसको बोलते हैं पोल, इसको पी से डिनोट कर देना है, ठीक है। यहां पर मुख्य अक्ष लिख देना है, ये आपका फिगर बन गया। दोस्तों जब आप इस क्वेश्चन को बनाइएगा तो इस फिगर को जरूर ही बना लीजिएगा, ठीक है। फिगर बहुत ही आसान है। फिगर में देखिए क्या किया मैंने, फिगर में क्या किया, एक लाइन खींचा, एक लाइन इधर दर्पण बना दिए, एक यहां से यहां आया, यहां से यहां, एक यहां से आया, यहां से यहां, ये फोकस। बहुत आसान सा फिगर है, ठीक है। फिगर को आप जरूर ही बना लीजिएगा। अगर आप फिगर को बनाते हैं ना तो आपको पूरा नंबर मिलेगा, अगर आप फिगर को छोड़ देते हैं तो नंबर काट लिया जाएगा, ठीक है। इसीलिए इस फिगर से आप डिफिनेशन को आसानी से समझ पाएंगे, ठीक है। Thank you.